नमस्ते फ्रेंद्स स्वागत है आपका हमारे चैनल आईक्यू क्रेकर में आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हाई वे इंग इंग लेक्चर नुबर एक्स तो बिना किस तरीके चलिए शुद करते हैं तो दोस्टो पिछले लेक्चर में हमने ट्राफिक क्यले स्टिक्स के बारे में जान लिया था आज हम लोग पढ़ने वाले हैं पी सिउट्राफिक दैंसिटी अंड्राफिक के पासिटी आज के पारे में इसको समझने से पहले हमें एक चीज समझना पड़ेगा कि हर एक vehicle जो है वो same नहीं होता है आप एक cycle को एक bike से compare नहीं कर सकते एक bike को आप एक car से compare नहीं कर सकते और एक car को आप एक truck से compare नहीं कर सकते सभी का speed अलग है, सभी का weight अलग है, सभी का dimensions अलग है और इसी हिसाब से जो है हमें जो है देखना पड़ता है कि इसको जो है कितना PCU यानि कि पैसेंजर का यूनिट में रखा जाए इसके लिए जो है अलग-अलग यूनिट समारा डिसाइड किया हुआ है और इसी तरह से हम लोग जो है ट्राफिक को कैल्कुलेट करते हैं ट्राफिक को जो है PCU से ही करते क्या जाता है ट्राफिक डेंसेटी वागेदा यूनिट वह हम लोग PCuk से क्यलकुलेट करते हैं फॉर एक्जाम्पल आप मान लोगे एक थेला होता है, उसका भी तीन चख्खा होता है, लेकिन जो एक सबस्क्राइब आशा तकारअब compare to the ठेला क्योंकि ठेला जो है वो slowly चलता है अब सेम डिस्टेंस कवर करने के लिए ठेले को ज्यादा दे तक चलना पड़ेगा तो ट्राफिक वो कम जो है लेकिन ठेला है वो ट्राफिक ज्यादा मारता है क्योंकि वो धीर धीर जाता है तो इस तरस जो है कुछ-कुछ पैसेंजर कार यूनित समारे डिसाइड कि होए है जैसा कि आप इस टेबल में देख सकते हैं फार एक्जामपल सबसे पहले आप यहां है अलग-अलग classes के लिए वो दिया हुआ है for example जो car है उसके लिए one यहाँ पर दिया हुआ है bus and trucks के लिए यहाँ पर 2.2, 2.8 and 3.4 दिया हुआ है auto दिक्षाज के लिए यहाँ पर 0.5 दिया हुआ है two wheelers के लिए 0.4 दिया हुआ है pedal cycles के लिए 0.7 दिया हुआ है block cards यानि कि जो bell गाड़ी होते हैं उनके लिए यहाँ पर 4.6 दिया हुआ है अब ऐसा क्यूं क्यूंकि जो bell गाड़ी होते है वो थोड़े slow होते हैं और वो ज्यादा देद तक traffic को consume करते हैं इसलिए इनका जो है value ज्यादा दिया हुआ है क्योंकि यह traffic में ज्यादा देद तक रहते हैं slow होते हैं गाड़ी इसलिए इनका जो है हमारा PCU value वो ज्यादा है अब जो गाड़ी जितना ज्यादा slow होता है प्लस जितना ज्यादा भारी होता है उसका PCU value उतना ही ज्यादा हो उनका यहां पर 0.5 दिया हुआ है, 0.4 दिया हुआ है, क्योंकि यह छोटे हैं, प्लस स्पीड है, फास्ट है, यह ज़्यादा ट्राफिक को कंज्यूम नहीं करते हैं, ट्राफिक में यह ज़्यादा देते हैं, तो इसलिए जो है, इनका PCU वैलियो कम है, और ट्राफिक डेंसि हुआ हुआ है, कि कार का जो है PCU वैलियो क्या है, तो यह होता है, स्टैंडरड वन, फिर हम बसिस का होता है, धी ट्रक्स thकी होता है, जो earlier मोटर साइकल स्कूटर स वगेरा होता है, इनका 0.5 होता है, फिर जो थिलीपक ब्लुदट कार्ट होता है, छोटे भीए गारी होता ह 6, large bullet cards जो होते हैं उनके होते हैं 8 तो इस तरह के जो है कुछ-कुछ values है जो थोड़े important है आपको याद रखने की ज़रत है अब थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि जो passenger car unit यानि की PCU है इसको आखिर बनाया क्यों गिया तो दोस्तों जैसा कि हम लोग जानते हैं जो vehicles होते हैं वो सभी अलग-अलग type के होते हैं तो हम लोग जो भीड होता है vehicles का जो traffic होता है उसको हम लोग vehicle के number पर तो calculate नहीं कह सकते हैं कि इतना vehicle था और उससे जो है हमारा traffic jam हो गया तो ऐसा तो नहीं है सकता है क्योंकि अगर हो सकता है कि वहाँ पर bikes होतना तो उससे तो traffic jam होगा नहीं लेकिन कम ही trucks वगड़ा जाए या फिर दो ही trucks आजाएंगे तो किसी तरह से road jam हो जाता है लेकिन दो bikes में ऐसा कुछ होता नहीं तो दोस्तों इसी तरह से जो है अलग-अलग vehicles का अलग-अलग category होता है अलग-अलग type होता है और खासकर अगर इंडिया में देखे तो सभी गाड़ी जो है एक साथ mixed होकर चलते हैं जिसको हम लोग अपने technical भाषा में mixed traffic flow या फिर heterogeneous traffic flow भी बोलते हैं तो दोस्तों इसी तरह से जो है इसी confusion को इसी problem को दूर करने के लिए हम लोगों ने जो है PCU value जो है वो सब का निकाला सभी vehicles का PCU value दिया और इसी हिसाब से जो है हम लोग traffic density and capacities वगेरा भी यहाँ पर calculate करते हैं तो दोस्तों इससे पहले हम लोग आगे बढ़ें हमें यहाँ पर एक और जो है कुछ छोटे मोटे चार्ट्स यहाँ पर दिये में आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आपको शोड़ा होगा यहाँ पर types of road के according भी हमने जो है PCU सेट किया हुआ है सभी वेहिकल्स का पर डे हमारा जो है इन वान डारेक्शन या फिर बोध डारेक्शन कितना कितना वेहिकल्स हमारा जाता है उस तरह से यहाँ पर सभी चार्ट में आप देख सकते हैं तो इस तरह के कुछ traffic flow है यहाँ पर तो यह सभी डेटा जो है आपको थोड़ा सा ध्यान में रखने की जोड़त है ताकि आप जो है आगे छोटे मोड़े कोशन जो है निमेरिकल्स वगेरा सॉल्व कर सके दोस्तो इस तरह से हम ने अभी अभी PCU के बारे में पढ़ा वेक्ल के बारे में पढ़ा तो यहाँ पर अलगलग वेकल्स जो है अलग अलग इस पेस को पाई करते है तो इस तरह से में जो वेकल होते हैं, जितने में स्पेस को- occupy करते है है और जो हमारे iliاج से बढ़ताας है जुत ज्यादा हमारे जो वेकल से वह एक दूस्तेBlue होगे तो उसीकश से बोल सकते हं density बोलेंगे ऐंगा जीतने हमारे zaradald में भिलत है और वह कितने लॉट है अगर ज्यादा close है तो density ज्यादा close नहीं है तो density कम है तो इसी तरह से दोस्तों जो है हम लोग traffic density निकालते हैं और इसका जो unit है हम लोग उसको vehicle per kilometer हम लोग लेते हैं एक kilometer में कितने vehicles है इस हिसाब से हम लोग mostly traffic density को calculate करते हैं और इसके लिए हमारे पास formula है formula हम लोग लिखते हैं traffic volume is equals to traffic density into traffic speed तो इसी तरह से दोस्तों जो है हमारा traffic volume जो है वो calculate किया जाता है और indirectly कहें तो आप इससे traffic density भी निकाल सकते हैं तो दोस्तों आप चलिए हम लोग आते हैं traffic capacity में तो traffic capacity क्या होता है चलिए देखते हैं अब दोस्तों जो traffic capacity है इसका मतलब है कि एक जो road है उसका जो single lane वाला या फिर double lane वाला जो road होता है उस पे कितना vehicle पार होने का चमता होता है अगर उससे ज्यादा होगा तो हो सकता है उस lane में जो है traffic jam हो जाए उससे कम होगा तो अच्छी बात है तो capacity जतना है उससे ज्यादा हम लोग generally नहीं करते हैं तो यहाँ पर traffic capacity equal to हम लोग vehicle per hour per lane में कह सकते हैं फिर एक और टम आता है दोस्तो traffic volume के नाम से तो यह भी वैसा ही है traffic density के तरह यहां भी हम लोग जो है number of vehicles को per cross section area के हिसाब से उसका cross section area के हिसाब से उसके road पर presence देखते हैं कितना वो जगा घे रहा है और कितने देर तक वो जगा घे रहा है जिससे कि हमारा road का volume जो है वो बढ़ रहा है तो यह सब होता है हम लोगे दोस्तो traffic volume फिर एक और टम हाता है दोस्तो हमारा basic capacity के नाम से तो यह होता है कि हमारा maximum number of passenger cars एक घंटे में या फिर पूरे दिन भर में कितना travel हुआ है उसको हम लोग का एक nearly जो है rough idea जो है देने का जो होता है उसको हम हम लोग basic capacity एक तरह से कहते हैं जिसमें हमें एक rough idea मिल जाता है कि आज जो है एक गंटे में इतने सारा passenger cars या फिर इतना सारा vehicles वागरा जो है cross किया है इस lane से तो तो इसी तरह कि जब हमें कुछ basic ideas मिल जाते हैं road के capacities को लेके तो हम उसे basic capacities का नाम दे देते हैं फिर दोस्तों हमारा यहां पर एक और term आता है possibility capacity अब यहां पर हमारा vehicle जो है per day या फिर per hour जो है कितना maximum vehicle पार होने का possibility है उसको हम लोग यहां पर देखते ह हैं तो जब हमारा possibilities को लेकर के maximum number of vehicles का यहां पर capacity देखते हैं तो उसे हम लोग possibility capacity बोलते हैं इसके बाद दोस्तों एक last term आता है जिसका नाम है practical capacity तो practical capacity में हम लोग क्या करते हैं road के capacity को practically देखते हैं यानि कि वहां पर हम लोग on the spot जाकर कि यह observe करते हैं कि कितना vehicle जो है per hour य capacity तयार करते हैं और इसको हम लोग tactical capacity बोलते हैं अब दोस्तों इसके बाद हमें जो है traffic volume study के बाद में पढ़ना है कि जो traffic volume होता है उसको आखित study कैसे किया जाता है तो दोस्तों जैसे कि हमने अभी अभी बहुत सारे practical capacity वागेरा यह सब यह सब देखा इन सबी में हमें जो चला की vehicle जो है वो किस तरह से pass करता है उसको हम लोग per day के हिसाब से या फिर पर hour के हिसाब से count करते हैं तो इसी तरह से दोस्तों हमारा जो traffic volume है उसका study भी कुछ SI किया जाता है और जो हमारा road का यानि कि traffic volume है उसको हम लोग यहाँ पर check करते हैं कुछ studies के माधियम से तो यहा हाँ पर हमारा सबसे पहला method जो है वो आता है manual count दूसरा है हमारा automatic counter and तीसरा है हमारा moving card method तो दोस्तों सबसे पहले आता है manual counts तो manual counts method में क्या होता है कि हम लोग सभी गाडियों को सभी vehicles को manually count करते हैं और per hour के हिसाब से या फिर पर day के हिसाब से count करके एक data बनाते हैं उसका ज जिसतर टाइप का हमारा raws and columns में जो है data को mention किया जाता है और इस तरह से हम लोग जो है इसको manually fill करते हैं तो दोस्तों क्योंकि में सभी काम manually किया जाता है तो इसलिए हम लोग इस method को manual counter बोलते हैं तो इसके बाद दोस्तों हमारा next method आता है Automatic counter तो Automatic counter में क्या होता है कि इसम कुछ sensors ऐसे लगे होगे होते हैं, sensor अगे होगे होते हैं, कुछ-कुछ ऐसे machines है, cameras है, जो की help करते हैं हमें vehicles को count करने में per day या फिर per hour के हिसाब से, तो यह जो है, automatically हमारा machines के through हो जाता है, इसलिए इसको हम लोग automatic counter का नाम देते हैं, इसके बाद दोस्तों एक last method आता है, जिसका नाम है moving car method, इसमें हम लोग क्या करते हैं, कि सभी जो vehicles आपस में meet करते हैं, या फिर overtake करते हैं एक दूसरे को, उनको जो है, एक तरह से उनका time taken और कितन यहां पर देख सकते हैं, और इस relation के through, v is equals to x plus y by ta plus tw, यह एक relation है, इसके through यह इस formula को use करके, हम लोग moving car method से, उसका traffic volume निकालते हैं, तो दोस्तों यही था, महना PCU traffic density and traffic capacity, I hope आपको सभी टाम सचे से समझ में आ गए होंगे, तो दोस्तों आज का लेक्षर ने भी खत्म होता ह है, आगे आने लेक्षर में हम लोग traffic control devices के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो दोस्तों आई होप आपको आज का लेक्षर पसंद आया होगा, आगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है, तो प्रीज इस वीडियो को अपने सब्सक्राइब करें, शेर करें अपने सब्स सब्सक्राइब करें हमारे जियान को, तकि आगे आने वाले वीडियो आप पलिशना कर सकें, तरने माद दोस्तों हमारी वीडियो देखें के लिए,